दोस्तों, आपको पता होगा कि रिजर्वेशन काउंटर से बुक किया गया टिकट अगर वेटिंग में रहता है, तब भी आप उस वेटिंग टिकट से यात्रा कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने टिकट ऑनलाइन बुक किया है या करवाया है और वह वेटिंग में रह जाता है, तब आप इस वेटिंग टिकट से यात्रा नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यह कैंसिल कर दिया जाता है। दोस्तों, ऐसा क्यों होता है जानेंगे इस वीडियो में, लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ वीडियो को लाइक और डेली ऐसी इंटरेस्टिंग जानकारी पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, अगर आप रिजर्वेशन काउंटर से टिकट बुक करवाते हैं और वह कन्फर्म हो जाती है, तब आपको आपकी बर्थ अलॉट हो जाती है, जिसकी एक कॉपी ट्रेन के टीटीई के पास होती है। लेकिन टिकट अगर वेटिंग में है तो आपको कोई सीट नहीं मिलती है, लेकिन आप उस टिकट से ट्रेन में यात्रा कर सकते हैं और ट्रेन में कहीं खाली सीट मिलती है तो आपके नाम से सीट अलॉट हो सकती है। दोस्तों, अब बात करते हैं irctc की वेबसाइट से ऑनलाइन टिकट की। इसकी कहानी कुछ अलग ही है। अगर आपको कंफर्म सीट मिलती है तब तो ठीक, लेकिन अगर irctc की वेबसाइट से बुक किया गया टिकट वेटिंग में होता है तो चार्ट बनने के बाद ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाता है और कुछ अमाउंट को काट करके आपका पैसा आपके अकाउंट में रिफंड कर दिया जाता है और तब आप बिना टिकट हो जाएंगे। अब आपको यात्रा करने के लिए जनरल टिकट लेना पड़ेगा या पेनाल्टी देकर टिकट बनवाना पड़ेगा। अब दोस्तों, यहाँ पर सवाल यह आता है कि इंटरनेट से किए गए वेटिंग टिकट को रेलवे कैंसिल क्यों कर देता है, जबकि काउंटर से बुक किए गए वेटिंग टिकट को कैंसिल नहीं करता है। तो दोस्तों, इसका रीजन यह है कि इंटरनेट से किया गया टिकट का प्रिंट नॉर्मली ए फोर साइज के पेपर पर या मैसेज के द्वारा होता है और इसका लोग मिसयूज कर सकते, मतलब उसी टिकट का जेरोक्स करवाकर बहुत सारे लोग ट्रेवल कर सकते हैं, क्योंकि उन्हें सीट तो अलॉट की नहीं जाती, बस खड़े होकर के यात्रा करना होता है। इसलिए रेलवे नेट से किए गए वेटिंग टिकट के पीएनआर को कैंसिल कर देता है, लेकिन काउंटर से बुक किए गए वेटिंग के टिकट को रेलवे इसलिए कैंसिल नहीं करता है क्योंकि इसका जेरोक्स या फोटोकॉपी मान्य नहीं होता है और उसे केवल एक ही यात्री अपने पास रख सकता है। तो दोस्तों, अब आप समझ गए होंगे कि रेलवे ऑनलाइन बुक किए गए वेटिंग टिकट को कैंसिल क्यों करता है।